हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ vivo V20 डिवाइस के अंदर आप automatic call recording setting कैसे करें एंड अपने फ़ोन में automatic call recording डिलीट कैसे करेंगे। फ्रेंड्स, आपको दोनों सेटिंग मैं आपको अपने वीडियो में बताऊंगा। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्रेंड्स, चलिए आपको सेटिंग में ले चलता हूँ जहाँ से आपको अपने फ़ोन में automatic call recording and automatic call recording को डिलीट कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको अपने डायल पैड को ओपन करना है। तो मैं यहाँ पे अपने डायल पैड को ओपन कर लिया हूँ, जहाँ से आप फ़ोन लगाते हो उस डायल पैड को अपने ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सर्च के ऑप्शन के साथ में मिल जाएगा थ्री डॉट का ऑप्शन, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। आप जैसे सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको एक call recording का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे call recording का ऑप्शन है, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे सेटिंग आ जाती है call recording की। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे डिलीट रिकॉर्डिंग आ रहा है और यहाँ नीचे आपको ऑलवेज रिकॉर्ड, तो आपको पहले ऑलवेज रिकॉर्ड को सेटिंग कर लेना है। तो आप देख रहे हैं number not is your contact, जो आपके कॉन्टैक्ट में नंबर नहीं है उनकी रिकॉर्डिंग करने के लिए आपको यहाँ पे इसको ऑन करना होगा। आप देख रहे हैं ये वाले बटन को ऐसे ऑन कर लेना है। आप जब इसको ऑन कर देंगे जो आपके कॉन्टैक्ट में नंबर नहीं है उनको रिकॉर्ड करेगा ये, जो नए नंबर्स हैं उनको रिकॉर्डिंग करेगा ये। जो आपके फ़ोन में नए नंबर्स आएंगे जिनकी आप अपने कॉन्टैक्ट में सेव नहीं किए हैं उनकी रिकॉर्डिंग यहाँ पे करेगा। और जो कॉन्टैक्ट आपने अपने फ़ोन में सेव कर रखा है उसकी रिकॉर्डिंग के लिए आपको यहाँ पे नीचे सेलेक्ट नंबर पे आपको क्लिक कर लेना है। ये वाले आप ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे आप देख रहे हैं आ रहा सेटिंग, तो यहाँ पे आपको ऑलवेज रिकॉर्ड सेलेक्ट नंबर, तो आपको इसको ऑन कर लेना। आप ये वाले बटन्स को आपको ऐसे ऑन कर लेना। आप जैसे यहाँ पे ऑन करेंगे ऐसे इसको सेटिंग आएगा, तो आप इस पर क्लिक करके ऑन कर लें इसको। इसके बाद आपको यहाँ पे चॉइस कॉन्टैक्ट मिल जाता है। आप देख रहे हैं मैं पहले से एक नंबर यहाँ पे ऐड कर रखा हूँ, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे एक चॉइस एक कॉन्टैक्ट आता है, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे नंबर्स आपके शो हो जाएंगे जो सेव कॉन्टैक्ट में है। और इसके बाद आप यहाँ से सेव कॉन्टैक्ट के नंबर जो है यहाँ से चॉइस कर सकते हो। आप जितने भी नंबर यहाँ पे ऐड करना चाहो कर सकते हो। तो आप देख रहे हैं मैं यहाँ पे एक नंबर को यहाँ पे सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। तो आप देख रहे हैं इस नंबर को मैं सेलेक्ट किया हूँ। अब मेरे फ़ोन में यहाँ पे दो नंबर्स हो जाते हैं, तो अब दोनों की रिकॉर्डिंग जो है ऑटोमेटिक हो जाएगी। इसके अलावा जो भी और नंबर सेव है उनकी रिकॉर्डिंग नहीं होगी, सिर्फ इस दो नंबर की रिकॉर्डिंग होगी। यहाँ पे आप जितने भी नंबर ऐड करोगे उसकी call recording आपके फ़ोन में ऑटोमेटिक हो जाएगी। फ्रेंड्स, ऐसे आप अपने फ़ोन में automatic call recording कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कुछ फ़ोन में होगा आपको, अगर दूसरे फ़ोन है या आपके फ़ोन में अपडेट्स नहीं हुआ होगा तो वहाँ पे आपको एक प्लस का बटन मिलेगा। अगर आप, आपको अपने सेव कॉन्टैक्ट को ओपन करने के लिए यहाँ ऊपर में आपको एक प्लस का बटन मिलेगा, आप वहाँ से अपने सेव कॉन्टैक्ट को ओपन कर सकते हो। तो यहाँ आप देख रहे हैं मेरे फ़ोन में चॉइस कॉन्टैक्ट आ रहा है। तो अगर आपके फ़ोन में चॉइस कॉन्टैक्ट नहीं आता है तो आपको यहाँ पे एक प्लस का बटन मिलेगा, तो आप वहाँ पे प्लस के बटन पे क्लिक करोगे, आपके जो सेव कॉन्टैक्ट है वहाँ पे शो हो जाएंगे। फ्रेंड्स चलिए आपको डिलीट सेटिंग बताता हूँ, आपको अपने फ़ोन में automatic call recording को डिलीट कैसे करना है। तो आप देख रहे हैं ऊपर में मिलता है डिलीट रिकॉर्डिंग, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे आपको डिलीट रिकॉर्डिंग में सेटिंग मिलता है नेबर। अगर आप नेबर पे क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन में जो भी call recording होगा वो डिलीट नहीं होगा। और यहाँ पे आपको तीन सेटिंग और मिलता है, सात डे आफ्टर सात डे, आफ्टर आफ्टर चौदह डे और यहाँ पे आफ्टर तीस डे। तो इनमें से आप तीनों में से कोई एक यूज कर सकते हो। तो जैसे यहाँ पे सात दिन यूज करोगे तो आपकी जो call recording है वो सात दिन बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगी आपके फ़ोन से। अगर आप चौदह दिन करना चाहते हैं तो आपके फ़ोन में चौदह दिन बाद automatic call recording delete हो जाएगी। इसी तरह आप यहाँ से तीस दिन भी यूज कर सकते हो। तीनों सेटिंग में से आप कोई भी यूज कर सकते हो। इतने दिन बाद आपकी जो call recording है ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगी और आपका मेमोरी जो है वहाँ पे भरेगा नहीं, आपका मेमोरी खाली होते रहेगा। फ्रेंड्स ऐसे आप अपने फ़ोन में automatic call recording कर सकते हैं। फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर लें, शेयर कर लें। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।